जिलो के केच्मेंट में हुई जमाजम बारश को लेकर स्वरुपसागर ओवर्फलो हो चुका है फतेसागर और पिछला में पानी की आवक लगातार बनी हुई है ऐसे में अब उदैसागर में पानी की आवक तेज हो जाएगी मदार नहर में पानी की आवक बढ़ने से फतिसागर का जल इस्तर 11 फिट के करीब पहुँच गया है वही सोमवार सुवे हवा की लहरों के साथ स्वरूप सागर छलक पड़ा सिसार्मा में आवक देखते हुए जल सिंसादन विभाक सरूप सागर के गेट खोल सकता है जिससे पानी की आवक उदैसागर में होगी वही मदार, छोटा मदार, बड़ा तालाब ओवरफ्लो चल रहे है नहर में पानी की आवक से फतिसागर का लेवल तेजी से बढ़ रहा है उदैपुर्वासी जिलों के लवालब होने से बेहत खुश और रोमांचित महसूस कर रहे है सोंवार को भी उपरी इलाके में हलकी से तेज बारिश रुक रुक कर हो रही है ऐसे में उमीद है कि इस बार फतिसागर और उदैसागर भी चलक जाएंगे